महाराश्टर की छे जिला परिशद के चुनाव नतीजे कल घोशित किये गए जिसमें पूरे राज्य में महाविकास अगाडी को जोरदार सफलता हासिल हुई है जबकि जिला परिशद के उपचुनाव में भाजपा सबसे बड़ी पार्टी होने के बाद भी पीछे रहे गई महाराश्टर के छे जिला परिशदों की 85 सीटों और इन जिला परिशदों की 144 पंचाज समीतियों के लिए मंगलवार 5 अक्टूबर को उपचुनाव हुए थे बुदवार को हुई मतगणना में बीजेपी सबसे बड़ी पार्टी बनकर उबरी बीजेपी को जिला परिशद में कूल 23 सीटे मिली जबकि महाविकास अगाडी को 46, शियूसेना 12, एनसीपी 17 और कॉंग्रेस 17 सीटे मिली अन्य उमिद्वारों को 16 सीटे मिली हालाकि पंचायद समिती के चुनाओं में कॉंग्रेस पहले नंबर पर रही और बीजेपी दूसरे नंबर पर रही पंचायद समिती की 144 सीटों में बीजेपी को 33 सीटे मिली है, कॉंग्रेस को 35 सीटे मिली है, महाविकास अगाडी को कुल 73 सीटे, शिवसेना 22, NCP 16, कॉंग्रेस 35 मिली है, अन्य उमिद्वारों को 38 सीटे मिली है भारतिय जन्ता पार्टी के लिए अब चिंतन करने वाली बात है, कि जो समिकरन महाविकास अगाडी द्वारा बनाया गया है, उस पर विकल्प ढूंडे, अन्यता आने वाले चुनाओं में भी भाजपा चुनाओं में सबसे ज्यादा सीट तो जीत कर अवल रहेगी, लेकिन स पत्ता हासिल नहीं कर पाएगी, जो इन उप चुनाओं और पिछले विधान सभा चुनाओं के हालातों को देखकर लगाया जा सकता है. अवार ज lässtra चुनाओं में सबसे हो परी पाएगा जीत कर अवाले हं जानी विजये में सबसे है...